बड़ी रिपोर्ट को। सुमित, गुड मॉर्निंग। इस खास रिपोर्ट में क्या कहा गया है?
देखिए, India को लेकर एक बड़ी रिपोर्ट आई है क्रेडिट स्विस की तरफ से, रादर बिग brokerage रिपोर्ट का दर्जा इसे दिया जा सकता है। उन्होंने डाउनग्रेड किया है चाइना को, थाईलैंड को और साथ ही साथ एक जो रेटिंग्स है उसको रिवाइज किया है डाउनग्रेड करके मार्केट वेट में, जो कि ओवरवेट से घटा के मार्केट वेट की रेटिंग दी गई है।
हम्म।
और साइमल्टेनियसली उन्होंने India और ऑस्ट्रेलिया की रेटिंग को ओवरवेट साइड पर रखा है। उन्होंने बात साफ किया है कि India बहुत ही वेल पोजीशन दिखाई पड़ता है इस पूरे सिक्लिकल मूव के अंदर। साथ ही साथ जो पेंडेमिक की सिचुएशन है वहां पर भी India बहुत तेजी से उभरा था, जो बाकी इकोनॉमी के कंपैरिजन में ज्यादा बेहतर परफॉर्म करता हुआ गया है। अब सीवियर आउटब्रेक जरूर देखा था, लेकिन हाँ एक बहुत ही तेजी से ड्रामेटिक एक ड्रॉप देखा गया है तमाम केसेस के अंदर, जो कि पेंडेमिक में सबसे बेहतर उभरने वाली अर्थव्यवस्था में से एक बनकर आया है। इसके अलावा उनको लगता है कि जितने भी एपीएसी मार्केट्स हैं, इन एपेक मार्केट्स के अंदर India वेल पोजीशनड है इकोनॉमी के लिहाज से भी, और पेंडेमिक जो है वो अब पीछे छूट गया है, वो कम, वो India के लिए इतना बड़ा चैलेंज नहीं है। कुछ कंपनीज पे भी उन्होंने अपनी टॉप पिक के तौर पर रखा है, जिसमें Maruti, auto major, SBI, banking major, Shriram transport finance, ABB, L&T और साथ ही साथ इंडिगो, ये कुछ ऐसे नाम हैं जो उन्होंने अपनी टॉप पिक के तौर पे भी शुमार किए हैं। तो India को लेकर अपग्रेड और India के साथ साथ तमाम ब्रोकरेज हाउस, जो ब्रोकरेज हाउस ने तमाम कंपनीज दी हैं, इनको लेकर भी उनकी ओवरवेट रेटिंग है।
क्रेडिट स्वीस से। डायरेक्टर साहब, आपने वो एक स्टॉक बोर्ड बना रखा है जहां पर जो छह स्टॉक्स हैं जुड़े हैं एज टॉप पिक्स, वो आपके सामने स्क्रीन पर आते हुए दिखेंगे। मारुति है, मंगल है, तो आप समझिए आज मारुति में आपको अच्छा मोमेंटम आता हुआ दिखेगा। स्टेट बैंक ऑफ India की चहक आप पिछले दो हफ्ते से देख ही रहे हैं। L N T, A B B India, InterGlobe Aviation और एक स्टॉक जो मेरी नज़र से निकल गया वो पहले प्लेट पर था, उस पर भी ध्यान डाल लेते हैं, वो कौन सा था। तीसरे पायदान पर आपके सामने फिलहाल आता हुआ दिखेगा श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस। चलिए।
एग्जैक्टली इस घटनाक्रम पर और ओवरऑल अगर आप देखें Tata Motors पे क्या टेक आया है। सुमित, I think इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है Tata Motors पे और एग्जैक्टली प्राइस टारगेट्स अब क्या दिए गए हैं? 290 के पहले टारगेट्स थे सीएलएसए के, अब नए टारगेट्स निकल के क्या आ रहे हैं?
देखिए, सीएलएसए लगातार तेजी में ही है, वो तो अपनी टॉप पिक में या सेक्टर की बेस्ट परफॉर्मिंग पिक में इसको डाल के रखता है और 180 से लगातार टारगेट रिवाइज करते हुए 300 तक पहुंच भी गया है। इनफैक्ट अब जो रिपोर्ट आई है वो आई है यूबीएस की तरफ से और उन्होंने एक न्यूट्रल रेटिंग रखी है, लेकिन हाँ टारगेट्स उनके 360 के उन्होंने दिए हैं। उन्होंने रीसेंट अनाउंसमेंट जो कि कल जेएलआर के ऊपर अनाउंसमेंट आया था कि जेएलआर अपनी री इमेजिन स्ट्रेटजी अब लेकर आया है और री इमेजिन स्ट्रेटजी के तहत वो अपनी जो पैट है बाजार में वो और मजबूत कर रहा है। उनको लगता है कि थोड़ी और सिचुएशन बेटर होने वाली है जेएलआर की। इबिटा पॉजिटिव की बातचीत तो थी ही, अब कैश फ्लो पॉजिटिव की बातचीत भी मार्केट के अंदर आ चुकी है और करीब करीब हाफ बिलियन यूरो के आसपास का एक नेट कैश एफ वाई ट्वेंटी तक जनरेट करने की बातचीत हो रही है। और गोइंग फॉरवर्ड उनको लगता है कि सिचुएशन बाकी रीजन्स में, यूरोपियन रीजन्स में, चाइनीज रीजन्स में थोड़े और बेहतर होते हुए दिखाई पड़ सकते हैं जेएलआर की साइड से। इसीलिए उनकी तरफ से अभी भी एक स्टांस न्यूट्रल है और टारगेट्स को उन्होंने ऊपर की तरफ रखा है। करीब करीब तीन सौ साठ रुपए के टारगेट्स वो अभी भी टाटा मोटर में देख रहे हैं और ये तब है जबकि एक बड़ा आउट परफॉर्मेंस टाटा मोटर की तरफ से देखा जा चुका है, उसके बावजूद भी तीन सौ साठ रुपए के टारगेट्स उनकी तरफ से आ रहे हैं।
चलिए 360।